हेलो एंड वेलकम दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो आके बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में भैया वेरिएंस का मुद्दा समझने वाले हैं। बड़े ही आसान तरीके से सिंपल एग्जांपल के साथ मुद्दे की बात करते हुए आपको मैं बताऊंगा कि आखिरकार भाई साहब ये वेरिएंस होता क्या है। सिंपल एग्जाम्पल आपके सामने यहाँ पे दो लिस्ट आपको दिखाई दे रही होंगी, जिसमें भैया दो ही आइटम है, दो ही आंकड़े मैंने भरे हुए हैं, ये आपका ए और ये बी। ए के अंदर आप देख सकते हो 4 और 6, बी के अंदर आप देख सकते हो 1 और 9। अब मैं क्या करता हूँ भैया, इसका मीन निकालता हूँ। इसका क्या करता हूँ, दोनों का मीन कैलकुलेट करता हूँ। तो अगर मुझे मीन कैलकुलेट करना है तो पिछला वीडियो अगर आपने देखा होगा तो आपको दिक्कत नहीं होगी ज़्यादा। 4 plus 6 divide by the total number of elements in that list, तो डिवाइड बाय 2, तो 4 प्लस 6 10, 10 डिवाइड बाय 2 5, तो इसका मीन आ गया 5। इसका मीन निकालते हैं बी वाले का, 1 प्लस 9 10, 10 डिवाइड बाय 2 5, तो इसका भी मीन 5 आ गया। तो यार दोनों का ही जो है मीन मेरा 5 निकल के आ गया है। बट, बट अगर हम थोड़ा सा पीछे जाए, यानी कि यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे जो आपका डेटा डिस्ट्रीब्यूशन है, जो यहाँ पे आपके दिया हुआ डेटा, उसको अगर आप गौर से देखोगे in relation to the mean that we have generated, तो आपको एक बहुत ही कमाल की बात पता चलेगी। वो ये है कि यहाँ पे पहले वाली केस में, ए वाले केस में जो भी आपको डेटा दिया गया है वो आपके मीन के बहुत ज़्यादा पास में है, ज़्यादा स्प्रेड आउट नहीं है, ज़्यादा डिस्पर्शन आपको वहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे बी वाले केस में आप देखोगे तो यहाँ पे 5 मीन है और 1 और 9 आपके वो नंबर्स हैं, आंकड़े हैं जो कि उस रिस्पेक्टिव गिवन डेटा में मेंशन किए गए हैं। तो 1 और 9 ये बहुत दूर दूर है, मीन से बहुत दूर है, they are very much spread, so this is spread far, ये बहुत ज़्यादा दूर है मीन से। लेकिन यहाँ पे जो अपना पहला वाला केस है, they are not that much spread, okay, they are very close, they are very close to the mean, okay. तो अब यही इसी चीज को, इसी डिस्पर्शन को हम यहाँ पे वेरिएंस कह रहे हैं। अगर मुझे वो पता करना है, कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए जो फॉर्मूला है कि अगर मुझे दिया गया भैया कोई भी पॉपुलेशन दे दिया गया है, उसका मुझे वेरिएंस जो है फाइंड करना है, तो उसके लिए जो फॉर्मूला बड़ा सिंपल है, summation of I running from 1 to capital N, जो कि नंबर ऑफ डेटा पॉइंट्स या एलिमेंट्स आपके उस पॉपुलेशन में है, वो x minus mu whole square. X क्या भैया आपके वो एक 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 जो डेटा पॉइंट होगा वो, और म्यू जो है आपके पॉपुलेशन का mu, and this whole divided by capital N. सही बात है। अब जैसे कि इस केस में कैपिटल एन आपका 2 है, इस केस में कैपिटल एन 2, इस तरीके से आपका कैपिटल एन यानी कि पूरी पॉपुलेशन साइज जो है वो यहाँ पे आप डिटरमाइन करोगे। और यहाँ पे उस वेरिएंस को डिनोट किया जाता है by sigma square, population variance. Population variance is nothing but sigma square, and उसका ये फॉर्मूला है यहाँ पे आपके सामने मौजूद है। लेट्स कैलकुलेट इट और देखते हैं कि भैया किसका वेरिएंस ज्यादा आता है। वैसे देखो यार, अपने को तो पता चल चुका है अभी तक कि वेरिएंस तो भाई साहब इसी का ज्यादा आने वाला है। तो देखते हैं, कैलकुलेट करते हैं यार दोनों केसेस के लिए कि किसका ज्यादा आता है, एंड ताकि भैया अपन एक डायलॉग बोल सके ना कि L H S equal to R H S hence proof, देखो करके दिखा दिया अपन ने। तो यहाँ अगर आप देखोगे तो what we are going to do is 4, ओके, पहले तो मैं लेता हूँ फोर माइनस फाइव आ गया, ओके, इसका स्क्वायर प्लस उसके बाद सिक्स माइनस फाइव आ गया, उसका square and divide by two करना है। तो ये क्या निकल के आता है भैया, ये वन आ गया, ये वन आ गया, वन वन का स्क्वायर भैया one, that is two by two, that is equal to one. तो ये तो वन आ गया आंकड़ा यहाँ पे। तो अब यहाँ पे भैया मामला क्या होगा, आपका एक्स वन माइनस फाइव ये होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस उसके बाद यहाँ पे नाइन माइनस फाइव ये आपका होल स्क्वायर और डिवाइडेड बाय टू, तो ये क्या हो जाएगा, दैट इज फोर का स्क्वायर भैया सोलह आ गया, प्लस यहाँ पे फोर का स्क्वायर सोलह आ गया, divide by two, thirty two by two, that is equal to sixteen. तो यहाँ पे एक तरफ सिक्सटीन आ रहा है, एक तरफ वन आ रहा है। तो ये जो अपन ने पहले डायलॉग मारा था, हेंस प्रूव्ड नाउ कि यार देखो वेरिएंस यहाँ पे ज्यादा है, डिस्पर्शन यहाँ पे एक तरीके से बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा स्प्रेड आउट है। इन दिस केस यहाँ पे इतना नहीं, यहाँ पे वो बहुत ही क्लोज है। And this is what is the variance. Specifically ये जो फॉर्मूला है या जो फंडा अपन ने यहाँ पे देखा, this is for the population variance. अगला वाला जो फंडा है जो कि एक बहुत ही अहम फंडा है, वो है सैंपल वेरिएंस नाम की भी एक चीज होती है। देखो ये आपका पॉपुलेशन है, ओके, इसके अंदर जो है अपन छोटा सा सैंपल कंसिडर करते हैं ताकि जो भी सैंपल अपन ने किया है कंसिडर उसके ऊपर काम किया जाए और उससे कुछ कंक्लूजन या इन्फरेंस निकाला जाए रिगार्डिंग दिस रिस्पेक्टिव पॉपुलेशन। आप बात समझ पा रहे हो? तो यहाँ पे भाई साहब जो सैंपल वेरिएंस है it is denoted by S square, और उसका जो फॉर्मूला बड़ा सिंपल सा है, summation of I equal to one to N, small N लिया है, कैपिटल एन नहीं, कैपिटल एन सिर्फ पॉपुलेशन डेटा के लिए। ऑब्वियसली बात है पॉपुलेशन बड़ा है तो उसको कैपिटल एन, और जो आपका सैंपल जो है वो it's kind of a subset of your population, एक छोटा सा हिस्सा है तो उसको अपन ने छोटा सा एन दे दिया। और यहाँ पे भैया जो अगली बात निकल के आती है वो है एक्स माइनस एक्स डैश। तो अब ये जो एक्स डैश मैं बोल रहा हूं, this is nothing but the mean of that respective sample, इस सैंपल का मीन है वो। और ये जो मैं म्यू बोल रहा था वो इस पूरे पॉपुलेशन का मीन है। तो फर्क आपको समझ में आ रहा है। उसके बाद मैं क्या करता हूं, इसका भी स्क्वायर होगा ऑब्वियसली बात है, और इसको डिवाइड करता हूं बाय एन माइनस वन। ऑब्वियस सी बात है, आप सोच ही रहे होंगे यार कि नीचे तो स्मॉल एन ही होना चाहिए, दैट इज सैंपल साइज ही होनी चाहिए ना, बट उसमें माइनस वन क्यों किया गया? तो इसका जवाब जो है आपको अगले वीडियो में मिलेगा, क्योंकि इसके बारे में अपन थोड़ा डिटेल में विस्तार में चर्चा करने वाले हैं, जो कि अगले वीडियो में आपको इसका जो आंसर है कि ये फॉर्मूला ऐसा ही क्यों, वाई, ये आपको जवाब मिलेगा अगले वीडियो में। हाल फिलहाल अगर ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा, अच्छा लगा होगा दोस्तों, इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ, लाइक कीजिए, एंड थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।